एक हज़ार साल पहले जब हम कुछ इस तरह के जंगल में रहते थे तो हम क्या खाते थे? ऑब्वियसली गेहूँ और चावल तो नहीं मिलता था। तो स्टेपल डाइट शायद कोई कंसेप्ट था ही नहीं। और हम लोग शायद बहुत तरह के, बहुत तरह के पत्ते खाते थे या फिर ओके तो इस तरह के berries खाते थे। या यहाँ पे, यहाँ जंगल पे मैं देख रहा हूँ बहुत अलग अलग तरह के berries. तो अगर आप इस तरह के berries खाओगे और पत्ते खाओगे, कुछ सलाद मिलेगा, कुछ कुछ जो पेड़ है यहाँ पे हमको fruits मिलते हैं। आ, मैंने थोड़ा सा apple sorry not apple mango and pear ऐसे देखा है। बट इस तरह देखो ये दूसरा एक तरह के berries है, ये बहुत मिलते हैं। तो हम लोग खाते थे that is berries and leaves and maybe कुछ तरह की सलाड्स खाते थे और नॉन वेज खाते थे। तो अगर पत्ते खाते हैं, berries खाते हैं तो उसमें कैलोरीज बहुत कम होता है और इसीलिए हाँ, इंसान को पूरा दिन खाते रहना पड़ता है। और जैसे कि मंकीज़ खाते हैं, बंदर खाते हैं, उनको फुल डे लीव्स खाते रहना पड़ता है। तो आप जब फुल डे पत्ते खाते हो तो आपको कैलोरीज बहुत कम मिलेगा और वज़न नहीं बढ़ेगा। दैट्स वन थिंग. कैलोरीज बहुत कम मिलेगा, कॉम्प्लेक्स carbohydrates मिलेगा और फैट्स बहुत कम मिलेगा। तो एक्स्ट्रा कैलोरीज नहीं होता है और इस वजह से आपका वज़न नहीं बढ़ता है। दूसरा है अलग अलग berries में अलग अलग vitamins होते हैं, पत्ते में भी vitamins होते हैं, तो आपकी विटामिन की ज़रूरत पूरी हो जाती है। और हम कितना भी धोए या पानी पिए, पानी में पूरा minerals होता है क्योंकि ये नेचुरल ड्रेनेज से होता है, पहाड़ों से ड्रेन होके आता है, तो हर तरह के minerals भी होते हैं, तो आपको हर तरह के minerals भी मिल जाने वाले हैं। तो हम सिटी लाइफ में अभी क्या करते हैं, हम लोग mainly bread based, that is wheat based and rice based खाना खाते हैं। और ऐसा खाने से क्या होता है कि जो carbohydrate की मात्रा है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है और carbohydrate की मात्रा ज़्यादा हो जाता है, कैलोरीज बहुत ज़्यादा हो जाता है, चीज़ और फैट्स और ऑयल हम यूज़ करते हैं जो थाउजेंड इयर्स पहले नहीं यूज़ करते थे। और जब आपने एक रोटी या पिज़्ज़ा।